सी में जब भी हमें मैथमेटिकल या लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने होते हैं उसके लिए हम ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। सी में तीन टाइप के ऑपरेटर होते हैं, Unary operator, Binary operator और Ternary operator. इस वीडियो में हम जो टॉपिक कवर करने वाले हैं वो है कि operand क्या होता है, Unary operator क्या होता है, Unary operator के types के बारे में इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं कि operand क्या होता है। जिन भी वैल्यूज़ पे ऑपरेशन परफॉर्म होना होता है उनको कहते हैं operand. जैसे मैंने यहाँ पे एक इंस्ट्रक्शन लिखी b equal to A plus five, तो यहाँ पे जो प्लस है वो क्या है, ऑपरेटर, और a और फाइव क्या है, operand, क्योंकि यहाँ पे जो ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है वो a और फाइव पे हो रहा है। तो जो भी आपके operand है वो आपके वेरिएबल या कॉन्स्टेंट कुछ भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि ऑपरेटर में Unary, Binary और Ternary का क्या मतलब है। अगर मैं Unary operator का यूज़ करती हूँ तो Unary operator को कितने operands की ज़रूरत होती है, ओनली वन operand की। जब भी मैं Unary operator का यूज़ करूंगी उसको एक ही operand की ज़रूरत है, वो एक ही वैल्यू पे ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। Binary की बात करें तो Binary operator कितने operands को यूज़ करके परफॉर्म होता है, टू operands के। जैसे यहाँ पे मैंने प्लस का यूज़ किया तो प्लस क्या है, Binary operator, ये दो वैल्यूज़ को लेके ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है, तो प्लस ऑपरेटर Binary operator हुआ। Ternary operator में कितने operand की ज़रूरत होती है, तीन, क्योंकि ये तीन वैल्यूज़ को लेकर के ऑपरेशन परफॉर्म करता है। तो डिपेंडिंग अपॉन operands ऑपरेटर तीन टाइप के होते हैं। जिन ऑपरेटर को सिर्फ एक operand की ज़रूरत होती है वो होते हैं Unary operator, जिनको टू operands की ज़रूरत होती है वो Binary, और जिनको तीन operands की ज़रूरत होती है वो होते हैं Ternary operator. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Unary operator के बारे में। तो Unary operator चार टाइप के होते हैं, Unary minus, Increment, Decrement और logical not. Logical not operator मैं लॉजिकल operators के साथ कवर करूंगी, तो यहाँ पे बस हम तीन टॉपिक के बारे में बात करेंगे। बात करते हैं Unary minus की। Unary operator है तो एक ही operand का यूज होगा। सबसे पहले इंस्ट्रक्शन मैंने लिखी है a इक्वल टू टेन, मतलब a variable में वैल्यू टेन हमने यहाँ पे असाइन कर दी है। उसके बाद मैंने Unary operator का यूज किया है तो यहाँ पे वन operand देना होगा। यहाँ क्या काम होगा, जो भी a की वैल्यू है वो निगेट होके b में असाइन हो जाएगी, तो यहाँ पे b की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस टेन। सपोज हमने इंस्ट्रक्शन को इस तरीके से लिखा होता तो उस केस में क्या होता, सबसे पहले a की वैल्यू कितनी चली जाती, a की वैल्यू चली जाती माइनस टेन। उसके बाद मैंने क्या किया, माइनस ए असाइन हो जाए b में, तो a की वैल्यू जो भी होगी वो निगेट होके b में चली जाएगी। तो इस केस में क्या होगा, b की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन। इसको प्रैक्टिकल में करके देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो वेरिएबल a और b को डिक्लेयर किया है, a की वैल्यू को टेन दिया है और a की वैल्यू जो भी है उसे निगेट करके b में डाल दिया है। तो a की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जो थी टेन। B की वैल्यू क्या होगी, a की वैल्यू निगेट होके b में चली जाएगी, तो b की वैल्यू होनी चाहिए माइनस टेन। तो यहाँ पे मैं इसको रन करके देख रही हूँ, तो यहाँ पे a की वैल्यू कितनी दिखाई दे रही है, टेन, और b की वैल्यू माइनस टेन।
सिमिलरली अगर मैं ए की वैल्यू को माइनस टेन लिख देती हूँ तो ए की वैल्यू खुद कितनी है, माइनस टेन, तो ए की जो भी वैल्यू है वो यहाँ पर निगेट होके बी में चली जानी चाहिए। तो रन करके देखेंगे तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, ए की वैल्यू तो मैंने दी थी माइनस टेन, वो वही है, और बी की वैल्यू में ए का निगेशन चला जाएगा, तो बी की वैल्यू कितनी हो गई है यहाँ पे टेन। अब बात करते हैं नेक्स्ट Unary operator जो कि है increment operator. Increment operator क्या काम करता है, जिस भी operand के साथ increment operator का यूज़ किया है वो उस operand की वैल्यू में वन का इंक्रीमेंट कर देता है। Increment operator दो टाइप के होते हैं, पोस्ट इंक्रीमेंट और प्री इंक्रीमेंट। पोस्ट इंक्रीमेंट क्या होता है, जब भी हम operand के बाद increment operator का यूज़ करते हैं उसे कहते हैं पोस्ट इंक्रीमेंट। सिमिलरली अगर हम operand से पहले increment operator का यूज़ करते हैं उसे कहते हैं प्री इंक्रीमेंट। अब बात करते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे a इक्वल टू टेन लिखा है, इससे क्या होगा, a की वैल्यू टेन असाइन हो गई है। उसके बाद मैंने पोस्ट increment operator का यूज़ किया है। पोस्ट इंक्रीमेंट का मतलब है कि वो वैल्यू को इंक्रीमेंट तो करेगा लेकिन कब, बाद में। बाद में का मतलब ये है कि बाकी ऑपरेशन पहले परफॉर्म होंगे। तो यहाँ पे दूसरा ऑपरेशन कौन सा है, असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट ऑपरेटर क्या काम करता है, यहाँ पे जो भी ए की वैल्यू होगी वो बी में चली जाएगी। तो करंटली ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे टेन, वो असाइन हो गई बी में। अब पोस्ट increment operator काम करेगा तो वो क्या काम करेगा, ए की वैल्यू में वन का इंक्रीमेंट कर देगा। तो ए की वैल्यू अब कितनी हो जाएगी, इलेवन। इसको रन करके देखेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ए की वैल्यू इलेवन और बी की वैल्यू टेन दिखाई दे रही है। नेक्स्ट बात करते हैं प्री increment operator की। तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल लिया है एक्स, उसकी वैल्यू दे दी है ट्वेंटी। नेक्स्ट मैंने क्या किया है, प्री increment operator, इसका मतलब पहले एक्स की वैल्यू में वन का इंक्रीमेंट हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी वन। अब दूसरे ऑपरेशन परफॉर्म होंगे, दूसरे ऑपरेशन मतलब अब असाइनमेंट ऑपरेटर परफॉर्म होगा, तो जो भी x की वैल्यू है वो किस में चली जाएगी, y में। तो x की वैल्यू कितनी है अभी करंटली ट्वेंटी वन, वो कहाँ पे चली गई, y में। इसको भी रन करके देखेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे x और y दोनों की वैल्यू यहाँ पे आपको कितनी दिखाई दे रही है, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन। जिस तरीके से increment operator काम करता है उसी तरीके से Decrement operator काम करता है। ये क्या करता है, operand की वैल्यू में वन का डिक्रीमेंट कर देता है। Decrement operator भी दो टाइप के होते हैं, पोस्ट डिक्रीमेंट और pre decrement. अगर हम operand के बाद Decrement operator का यूज़ कर रहे हैं तो वो बन जाता है पोस्ट डिक्रीमेंट। सिमिलरली अगर हम operand से पहले Decrement operator का यूज़ कर रहे हैं तो वो बन जाता है pre decrement. बात करते हैं, यहाँ पे मैंने लिखा है a इक्वल टू टेन, तो इस केस में क्या होगा, a की वैल्यू चली जाएगी टेन। पोस्ट डिक्रीमेंट है मतलब बाकी ऑपरेशन पहले परफॉर्म होंगे, तो क्या परफॉर्म होगा, असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट ऑपरेटर क्या करता है, राइट में जो भी वैल्यू है वो लेफ्ट वाले वेरिएबल में असाइन हो जाती है। तो इस केस में बी में वैल्यू असाइन हो गई कितनी, जो भी ए में थी, तो ए में करंटली कितनी वैल्यू है, टेन, तो बी में क्या वैल्यू चली गई, टेन। अब पोस्ट Decrement operator काम करेगा, ए की वैल्यू में वन का डिक्रीमेंट कर देगा, तो अब ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नाइन।
नेक्स्ट केस की बात करते हैं। यहाँ पे मैंने वेरिएबल लिया है x, x की वैल्यू कितनी ली है 20। यहाँ पे मैंने यूज़ किया है pre decrement operator. तो pre decrement operator क्या काम करेगा, पहले x की वैल्यू में वन का डिक्रीमेंट हो जाएगा। तो x की वैल्यू अभी कितनी हो गई 19। अब दूसरे ऑपरेशन परफॉर्म होंगे। दूसरे ऑपरेशन मतलब अब असाइनमेंट ऑपरेटर परफॉर्म होगा, तो जो भी x की वैल्यू होगी वो y में चली जाएगी। तो x की वैल्यू करंटली कितनी है 19, तो 19 कहाँ पे चला जाएगा y में।
इसको रन करके देखेंगे तो देखेंगे कि x की वैल्यू 19 और y की वैल्यू भी 19 हो चुकी है।